Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास टेन से एक और इम्पॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है the necklace. और इस चैप्टर के जो राइटर हैं उनका नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, ओके? तो ये जो चैप्टर है ये मतिल्दा के बारे में है। मतिल्दा जो है वो एक बहुत ही सुंदर सी लेडी रहती है जिसको एक ग्रैंड पार्टी से इनविटेशन आता है। तो उसके पास एक बहुत सुंदर सा ड्रेस तो रहता है लेकिन गहने नहीं रहते पहनने के लिए, यानी उसके पास ज्वेलरी नहीं होती है उस पार्टी में पहनने के लिए। तो, तो इसकी वजह से वो अपने फ्रेंड से एक necklace बोरो करती है और वो उसे खो देती है। तो चलिए स्टोरी शुरू करते हैं और देखते हैं कि आखिर उसके साथ क्या होता है। So without any further delay चलिए स्टोरी शुरू करते हैं। Let's get started. तो मतिल्दा लॉयजल जो थी वो एक बहुत ही सुंदर सी लेडी थी, लेकिन अपनी फूटी किस्मत की वजह से, ख़राब किस्मत की वजह से उसका जन्म एक मिडिल क्लास क्लर्क फैमिली में हुआ था। तो उसकी जो फैमिली थी वो उतने ज़्यादा रिच नहीं थे कि वो उसके शादी के लिए डॉरी जमा कर पाए, दहेज जमा कर पाए। तो ना तो उसके पास दहेज में देने के लिए कुछ था और ना ही वो ज़्यादा फेमस थी, तो जिसकी वजह से उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था कि उसे कोई एक रिच आदमी मिलेगा शादी करने के लिए। तो इसी की वजह से वो एक क्लर्क के साथ शादी कर लेती है जो कि बोर्ड ऑफ एजुकेशन के ऑफिस में काम करता था। मतिल्दा लॉयजल जो थी वो काफ़ी ही सिंपल थी, लेकिन वो हमेशा दुखी रहती थी, अनहैप्पी रहती थी। तो वो हमेशा सोचती रहती थी कि उसकी किस्मत ही ख़राब है और उसका जन्म तो अमीरों के यहाँ होना चाहिए था, लेकिन उसकी ख़राब किस्मत की वजह से उसका जन्म एक मिडिल क्लास फैमिली में हुआ था। तो उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता था और वो टॉर्चर फील करती थी जब वो अपने अपार्टमेंट के कंडीशन को देखती थी, यानी जिस अपार्टमेंट में वो रहती थी उसकी कंडीशन को देखकर उसको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता था और उसे टॉर्चर फील होता था। उसकी जो गंदी दीवारें थी, डर्टी वॉल्स थे, उसके जो फर्नीचर थे जो कि फट गए थे, टॉर्न फर्नीचर्स जो थे, उन सभी को देखकर उसे इरिटेटिंग होता था। तो जब भी उसका हस्बैंड उसे डिनर में एक सिंपल से डिश सर्व किया करता था तो वो उस टाइम पे वो उन रिच लोगों के बारे में सोचा करती थी कि वो लोग कैसे एक सिल्वर से प्लेट में बहुत ही लैविश डिनर करते होंगे, यानी बहुत ही अलग-अलग तरह के सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे पकवान खाते होंगे, वो भी सिल्वर प्लेट में, और मैं यहाँ एक सिंपल सी डिश खा रही हूँ। तो वो अपने डिनर के टाइम पे ये सब सोचती रहती थी। उसके पास फैंसी ज्वेलरीज नहीं थे। अब उसकी एक स्कूल फ्रेंड थी जिससे उसको मिलना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। क्यों?
क्योंकि जब भी वो उससे मिलने जाया करती थी और जब वो उससे मिलकर लौट कर आया करती थी तो वो उदास हो जाया करती थी, क्योंकि उसकी जो फ्रेंड थी वो रिच थी और मतिल्दा लॉयज़ल एक मिडिल क्लास फैमिली की थी, से बिलोंग करती थी। तो इसलिए जब वो उससे मिलने जाया करती थी और जब वो अपने फ्रेंड से मिलकर लौट कर आया करती थी तो वो बहुत ही ज़्यादा उदास हो जाया करती थी और वो पूरा दिन रोती रहती थी अपने कंडीशन को लेकर। तो एक शाम को उसका जो हस्बैंड था वो जब अपने ऑफिस से आता है तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे मूड में था और उसके हाथ में एक एनवेलप रहता है। तो वो उस एनवेलप को मतिल्दा को देते हुए कहता है कि ये तुम्हारे लिए है और तुम इसे जल्दी से खोल कर देखो। तो अब मतिल्दा लॉयज़ल जो है वो जल्दी से एनवेलप को खोल कर उसके अंदर जो कार्ड था उसको निकालती है और वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी ये जानने के लिए कि उसमें आखिर लिखा क्या है। तो वो एक इनविटेशन कार्ड था मिनिस्टर की तरफ से। तो उस कार्ड में लिखा गया था कि वो दोनों कपल्स जो है वो मिनिस्टर के घर पर उनको डिनर के लिए इनवाइट किया गया है। तो उसका जो हस्बैंड था एम लॉयज़ल, उसने सोचा था, उसने एक्सपेक्ट किया था कि मतिल्दा लॉयज़ल ये सब कुछ देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगी, लेकिन उसके बिल्कुल ही ऑपोजिट वो जब ये देखती है तो वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो कार्ड को फेंक देती है और कुछ मरमर करने लगती है, कुछ फुसफुसाने लगती है। तो ये देखकर उसका जो हस्बैंड है वो उससे कहता है कि मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम इतना गुस्सा हो जाओगी। और वो कहता है कि उसने तो एक्सपेक्ट किया था कि जब वो उसे कार्ड देगा तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगी और वो बहुत दिनों से बाहर नहीं गई है, तो उसके लिए ये काफ़ी ही अच्छा मौका है एक ऐसे ओकेशन में जाने का जहाँ पर एम्प्लॉयज़ को बहुत कम ही बुलाया जाता है। यानी कि ऐसे ओकेशंस में, ऐसे ग्रैंड ग्रैंड पार्टीज़ में एम्प्लॉयज़ को बहुत कम ही बुलाया जाता है, लेकिन फिर भी एम लॉयज़ल यानी मतिल्दा के जो हस्बैंड थे उनको ये चांस मिला था वहाँ पर जाने के लिए। तो उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि जब वो अपनी वाइफ को ये कार्ड देंगे तो वो खुश हो जाएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो वही बात वो मतिल्दा से कहते हैं। फिर वो ये भी कहते हैं कि उस पार्टी में तुम्हें मेरे ऑफिस के बहुत सारे लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। तो अब जो मतिल्दा है वो बोल पड़ती है, वो कहती है कि अच्छा बताओ तो मैं उस पार्टी में क्या पहन कर जाऊंगी। तो इस पर जो उसका हस्बैंड है वो थोड़ा मतलब हकलाने लगता है, स्टैमर करने लगता है, क्योंकि उसने इस बारे में कुछ सोचा नहीं था। तो पहले तो वो उससे कहता है कि तुम वही ड्रेस पहन लेना जो ड्रेस पहनकर तुम मूवीज़ देखने के लिए बाहर जाया करती हो। लेकिन फिर जब वो अपनी वाइफ को रोते हुए देखता है तो वो उससे पूछता है कि बताओ बात क्या है, तुम क्यों रो रही हो।
तो मतिल्दा जो है वो अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए और अपने आंसुओं को पोंछते हुए उससे एकदम सॉफ्ट वॉइस में कहती है कि मैं उस ग्रैंड पार्टी में नहीं जा सकती, तुम इस कार्ड को अपने किसी फ्रेंड को दे दो जिसकी वाइफ के पास मुझसे अच्छे कपड़े हों। तो ये सुनकर एम लॉयज़ल जो है वो अपनी वाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा उदास हो जाता है क्योंकि वो रो रही थी। तो वो उससे कहता है कि अच्छा कोई बात नहीं, ये बताओ कि एक अच्छा सा सिंपल सा ड्रेस ख़रीदने के लिए कितने पैसे लगेंगे। तो अब इस पर जो मतिल्दा है वो थोड़ी देर सोचती है और वो ये सोचती है कि वो कुछ ऐसा अमाउंट बोलेगी जो कि उसका हस्बैंड जो है वो दे सकेगा क्योंकि वो एक क्लर्क है। तो वो कहती है कि मुझे एग्जैक्टली तो नहीं पता कि कितने पैसे लगेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि फोर हंड्रेड फ्रांस में हो जाएंगे। तो ये सुनकर उसका जो हस्बैंड है वो पीला पड़ जाता है क्योंकि उसके पास पैसे तो थे लेकिन उसने कुछ पैसे जमा करके रखे थे एक गन खरीदने के लिए ताकि वो अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ अगले समर में हंटिंग पर जा सके, हंटिंग पार्टीज़ में जा सके। तो उसके लिए उसको गन खरीदना था जिसके लिए उसने पैसे जमा करके रखे थे। लेकिन फिर भी वो उससे कहता है कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हें फोर हंड्रेड फ्रांस दे दूँगा, लेकिन तुम एक अच्छी सी ड्रेस ख़रीदने की कोशिश करना। तो अब जो पार्टी वाला दिन था वो धीरे धीरे नज़दीक आ रहा था और मतिल्दा लॉयज़ल का जो ड्रेस था वो भी रेडी हो गया था, लेकिन इसके बावजूद भी मतिल्दा लॉयज़ल जो थी वो अच्छा नहीं दिख रही थी, यानी कि वो कुछ परेशान सी थी। तो एक दिन उसका जो हस्बैंड है वो उससे पूछता है कि बताओ तो बात क्या है, तुम इतने दिनों से इतना स्ट्रेंजली बिहेव क्यों कर रही हो। तो इस पर जो मतिल्दा है वो रिप्लाई करती है, वो कहती है कि ऑल दो उसके पास एक ड्रेस तो है लेकिन उसके पास कोई ज्वेलरी नहीं है या फिर कुछ ऐसा नहीं है जिससे वो पहनकर और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग सके। फिर वो कहती है कि अगर मैं बिना ज्वेलरी के इतने बड़े पार्टी में जाऊंगी तो मैं एक पुअर पर्सन लगूंगी। फिर वो कहती है कि इससे तो अच्छा यही होगा कि मैं उस पार्टी में ना जाऊं। तो इस पर उसका जो हस्बैंड है वो रिप्लाई करता है कि तुम कुछ नेचुरल फ्लावर्स भी तो पहन सकती हो उस ड्रेस के साथ जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर और अट्रैक्टिव लगेगा। तो इस पर जो मतिल्दा है वो रिप्लाई करती है कि क्या बोल रहे हो, ये बहुत ही ज़्यादा चीप लगेगा, उतने बड़े यानी रिच लोगों के पार्टी में फ्लावर्स पहन कर जाऊंगी मैं। यानी उसका जो हस्बैंड है वो उससे कहता है कि तुम फ्लावर्स के गहने वगैरह या फिर फ्लावर्स से सज कर जाना। तो इस पर जो मतिल्दा लॉयज़ल है वो कहती है कि यार ये तो बहुत ही ज़्यादा चीप लगेगा।
तो फिर उसका जो हस्बैंड है वो उससे सजेस्ट करता है कि तुम अपने फ्रेंड मैडम फॉरेस्टियर के पास क्यों नहीं जाती और तुम उससे कोई ज्वेलरी उधार ले लेना। तो इस आइडिया को सुनकर मतिल्दा जो है वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है और वो दूसरे ही दिन अपने फ्रेंड मैडम फॉरेस्टियर के घर पे जाती है और वो उससे कहती है कि वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस है पार्टी को लेकर क्योंकि उसके पास कोई ज्वेलरी नहीं है पहनने के लिए। तो मैडम फॉरेस्टियर क्या करती है कि वो अपने क्लोजेट में जाती है, यानी अलमारी में जाती है, अलमीरा में, और वहाँ से अपना ज्वेलरी का बॉक्स लेकर आती है। मैडम फॉरेस्टियर जो है वो उसके पास उस बॉक्स को रख देती है और वो उससे कहती है कि तुम इसमें से कोई भी एक ज्वेलरी चूज़ कर लो। तो पहले तो वो कुछ ब्रेसलेट देखती है, उसके बाद वो पर्ल के बने हुए ज्वेलरीज यानी नेकलेसेस देखती है, उसके बाद गोल्ड के बने हुए ज्वेलरीज देखती है और वो डिसाइड नहीं कर पा रही थी कि उसे क्या लेना चाहिए। तो वो मैडम फॉरेस्टियर से पूछती है कि तुम ही बताओ मुझे क्या लेना चाहिए। इस पर जो मैडम फॉरेस्टियर है वो उससे कहती है कि तुम खुद ही अपने लिए कुछ अच्छा सा देख कर ले लो। अब मतिल्दा को एक डायमंड necklace दिखाई देता है जो कि एक ब्लैक बॉक्स में रखा हुआ था। तो वो उसे निकालती है एकदम कांपते हुए हाथ से और वो उसे पहन लेती है। जब वो उस necklace को पहनती है तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है क्योंकि वो जो necklace था वो उसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। तो वो अपने फ्रेंड से पूछती है कि क्या वो इस necklace को ले सकती है उधार पर। तो इस पर जो मैडम फॉरेस्टियर है वो मान जाती है। सो मैडम लॉयजल जो है वो अपने फ्रेंड को हग करती है, यानी कि उनको अफेक्शन शो करते हुए, यानी लव शो करते हुए वो अपने फ्रेंड को हग करती हैं और फिर वो घर से चली जाती हैं। तो पार्टी वाला दिन जो है वो आ गया था और मैडम लॉयजल को बहुत ही ज़्यादा एप्रिसिएशन मिल रहा था, यानी उनकी बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ हो रही थी क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी, बहुत ही एलिजेंट और ग्रेशियस लग रही थी सबसे। तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश थी। She was very happy and full of joy क्योंकि सारे मेन जो थे वो उनको नोटिस कर रहे थे, यानी सारे आदमी जो थे वो उनको नोटिस कर रहे थे, इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा खुश थी। She was full of enthusiasm and pleasure. वो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी थी क्योंकि उनको जो सभी अटेंशन मिल रहे थे उन सभी की वजह से वो बहुत ही ज़्यादा खुश थी, यानी सब लोग उन्हें अटेंशन दे रहे थे। तो मैडम लॉयजल जो है वो पार्टी को बहुत अच्छे से इंजॉय करती है, वो पार्टी में डांस करती हैं और आ, उनको मतलब किसी बात की तब चिंता नहीं थी वो पार्टी में जब तक वो थी। तो वो लोग पार्टी को एंजॉय करने के बाद चार बजे, सुबह के चार बजे पार्टी से निकल जाते हैं। तो एम लॉयजल जो था, यानी कि मैडम लॉयजल का हस्बैंड, तो वो बारह बजे एक हॉल में जाके तीन आदमियों के साथ सो जाता है और वो तीनों आदमियों की जो वाइफ थी वो पार्टी एंजॉय कर रही थी। तो कहने का मतलब यह है कि मैडम लॉयजल का जो हस्बैंड था वो आधी नींद ले चुका था।
तो अब जो एम लॉयजल था, यानी मतिल्दा का जो हस्बैंड था, वो आकर उनको रैप करता है, यानी उन्हें एक कपड़ा ओढ़ाता है क्योंकि वो लोग वहाँ से निकलने वाले थे इसलिए। तो मतिल्दा ने जो सुंदर सा ड्रेस पहना हुआ था उसके ऊपर वो कपड़ा जो है वो काफ़ी ही फीका फीका लग रहा था, यानी वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। तो अब जो मतिल्दा है वो जल्द से जल्द पार्टी से निकल कर जाना चाहती थी, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि जो रिच लेडीज़ है वो लोग उसे उस कपड़े के साथ देख ले। जो रिच लेडीज़ है उन्होंने अपने आप को एक रिच फर से रैप किया था, जबकि मतिल्दा ने एक पुराने से कपड़े से खुद को रैप किया था, एक चीप से कपड़े से रैप किया था। तो ये चीज़ वो उन लोगों को नहीं दिखाना चाहती थी, क्योंकि उसने अपने आप को उनके सामने नए ड्रेस और नए डायमंड necklace से अपने आप को उनके सामने रिच लेडी की तरह पेश किया था, दिखाया था। तो वो नहीं चाहती थी कि वो लोग उसे एक फीके से कपड़े, एक चीप से कपड़े के साथ देख ले, इसलिए वो उस पार्टी से जल्द से जल्द निकलना चाहती थी। तो एम लॉयजल जो था, यानी मतिल्दा का जो हस्बैंड था, वो उससे कहता है कि तुम थोड़ा वेट करो, तब तक मैं एक कैब बुला लेता हूँ। लेकिन वो इतनी ज़्यादा हरी में थी, इतनी जल्दबाजी में थी कि वो जल्दी से सीढ़ियों से उतर कर चली जाती है और वो कुछ नोटिस भी नहीं करती। तो जब वो लोग स्ट्रीट में पहुँच जाते हैं तो वो लोग कैरेज ढूँढने लगते हैं जो कि उनको घर तक लेकर जाए, लेकिन उन्हें कोई भी एक भी कैरेज नहीं मिलता है। फिर वो लोग एक कोचमैन को देखते हैं जो कि कुछ दूरी पे था, तो वो उसे बुलाने लगते हैं, लेकिन वो जो कोचमैन था वो रुकता भी नहीं है। तो अब वो लोग चलते चलते एक रिवर के पास पहुंच जाते हैं जहां पर उन्हें एक पुराना सा कैरेज मिलता है जो कि पेरिस में काफ़ी रात होने के बाद ही पुराना कैरेज दिखाई देता है। तो वो जो पुराना कैरेज था वो उन्हें ड्रॉप कर देता है उनके घर, उनके डोर स्टेप पर, यानी डोर दरवाजे के सामने। फिर वो लोग थके हारे अपने अपार्टमेंट में आ जाते हैं और तब तक मतिल्दा का जो इंथुजियाज़म था, उसका जो प्लेजर था, फन था, खुशी थी, वो सब ख़त्म हो चुकी थी, यानी उसका सब ओवर हो गया था। तो एम लॉयजल जो था, यानी मतिल्दा का जो हस्बैंड था, उसे याद आता है कि हाँ दस बजे उसे ऑफिस पहुंचना है। तो अब जो मतिल्दा है वो मिरर के सामने खड़ी होती है, यानी आईने के सामने खड़ी होती है, और वो रैप हटाती है और ख़ुद को एक आखिरी बार उस सुंदर से ड्रेस और necklace के साथ देखती है। लेकिन जैसे ही वो देखती है वो रोने लगती है, चिल्लाने लगती है और वो कहती है कि necklace गायब है, यानी necklace मिसिंग था, वो उसके नेक पर नहीं था। एम लॉयजल जो था वो हाफ अनड्रेस था, यानी कि उसने अपने हाफ ही कपड़े चेंज किए थे कि तभी वो मतिल्दा को देखता है चिल्लाते हुए, तो वो उससे पूछता है कि तुम क्यों चिल्ला रही हो। तो वो उसकी तरफ टर्न होती है और वो उससे कहती है कि मैडम फॉरेस्टियर का necklace मिसिंग है।
और लगता है कि वो कहीं गिर गया है। फिर वो लोग सर्च करते हैं, अच्छे से खोजते हैं। फिर वो लोग ड्रेस को एकदम झाड़ वाड़ के देखते हैं कि कहीं उसमें अटक वटक तो नहीं गया है। फिर वो लोग उसके पॉकेट वगैरह हर जगह देखते हैं, लेकिन उनको वो necklace कहीं नहीं मिलता। अब एम लॉयजल जो है वो मतिल्दा से पूछता है कि क्या तुम्हें अच्छी तरह से याद है कि जब हम मिनिस्टर के घर से निकले थे तब वो necklace तुम्हारे पास था? तो इस पर जो मतिल्दा है वो कहती है कि उसे अच्छी तरह से याद है कि जब वो लोग मिनिस्टर के घर से निकले थे तो उसने उस necklace को महसूस किया था, यानी उसने necklace को महसूस किया था। तो इस पर उसका जो हस्बैंड है वो उससे कहता है कि अगर तुमने वो necklace स्ट्रीट पर गिराया होता तो हमें उसके गिरने की आवाज़ आती, लेकिन ऐसी कोई आवाज़ तो हमें सुनाई नहीं दी। इसका मतलब है कि हो सकता है वो necklace कैब में होगा। इस पर मतिल्दा जो है वो रिप्लाई करती है कि हाँ ये पॉसिबल हो सकता है, तुम सही बोल रहे हो, लेकिन क्या तुमने कैब का नंबर नोट किया था? तो उन दोनों में से किसी ने भी कैब का नंबर नोट नहीं करा था। तो वो लोग, उन लोग को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ये अचानक से उनके साथ क्या हो गया। तो अब एम लॉयजल जो है यानी मतिल्दा का जो हस्बैंड है वो फिर से अपने कपड़े वगैरह पहनता है और वो कहता है कि मैं जा रहा हूँ उन ट्रैक्स पर चेक करने जहाँ पर हम लोग चल रहे थे। तो मतिल्दा जो थी वो घर पे ही थी अपने इवनिंग गाउन को पहने हुए, जबकि उसका जो हस्बैंड है वो बाहर चला जाता है necklace को ढूँढने के लिए। तो एम लॉयजल यानी मतिल्दा का जो हस्बैंड था वो सात बजे लौट कर आता है और वो बताता है कि उसे वो necklace कहीं नहीं मिला और वो कहता है कि वो पुलिस के पास भी गया था और वो कैब ऑफिस में भी गया था उस necklace के बारे में पूछने के लिए। यहाँ तक कि उसने एक एडवर्टाइजमेंट भी दिया है न्यूज़पेपर में कि जिसको भी वो necklace मिलेगा वो लौटा दे और उसके बदले में उसने रिवॉर्ड भी रखा है, यानी इनाम भी रखा है। तो मैडम लॉयजल जो है वो अपने हस्बैंड का पूरा दिन इंतज़ार करती रही, यानी एकदम परेशान सी वो उसका इंतज़ार कर रही थी और उसका जो हस्बैंड है वो शाम को यानी इवनिंग को लौट कर आता है और वो उससे कहता है कि उसे वो necklace नहीं मिल रहा, वो उस necklace को नहीं खोज पा रहा है। तो अब जो एम लॉयजल है यानी उसका जो हस्बैंड है वो अपनी वाइफ को कहता है कि तुम मैडम फॉरेस्टर को एक लेटर लिखो जिसमें तुम लिखो कि तुम्हारा necklace का जो क्लैस्प है, हुक है, वो टूट गया है और तुम्हें उसे रिपेयर करवाने में कुछ टाइम लगेगा, तो तुम उसे रिपेयर करवा के उसके बाद तुम उसे लौटा दोगी। तो जैसे जैसे वो बोलता है वो लेटर को लिख देती है। तो पूरा एक हफ्ता बीत गया था और अब उनके मन में कोई आशा नहीं था उस necklace के वापस मिलने का। तो लॉयजल यानी कि जो एम लॉयजल था यानी मतिल्दा का जो हस्बैंड था जो कि उससे पाँच साल बड़ा था, वो कहता है कि हमें अब उस necklace को रिप्लेस कर देना चाहिए, यानी हमें वैसा ही सेम टू सेम necklace खरीद कर मैडम फॉरेस्टियर को लौटा देना चाहिए। तो वो लोग पैलेस रॉयल के एक शॉप में जाते हैं जहाँ पर उन्हें बिल्कुल सेम टू सेम एग्जैक्टली वैसा ही डायमंड necklace मिलता है जैसा कि उन्होंने खो दिया था, और उसका वैल्यू था फोर्टी थाउजेंड फ्रांस। तो उन्हें चार हज़ार के डिस्काउंट पे थर्टी सिक्स थाउजेंड फ्रांस में वो necklace मिल रहा था। तो लॉयज़ल के पास एटीन थाउजेंड फ्रांस था जो कि उसके फादर उसके लिए छोड़कर गए थे, और बाकी का पैसा वो बोरो करता है। तो वो मनी लेंडर से कुछ प्रोमिसेस करके उनसे पैसे बोरो करता है। फिर वो लोग उस necklace को ख़रीद लेते हैं और मर्चेंट काउंटर पे पूरे thirty six thousand francs deposit कर देते हैं। तो जब मतिल्दा अपने फ्रेंड मैडम फॉरेस्टियर के पास उस necklace को लौटाने के लिए जाती है तो मैडम फॉरेस्टियर जो है वो कुछ उखड़े उखड़े आवाज़ में उससे कहती है कि तुम्हें इस necklace को थोड़ा और पहले लौटा देना चाहिए था ना, मुझे इसका काम भी पड़ सकता था। तो जब मैडम फॉरेस्टियर को वो necklace मिलता है तो वो बॉक्स को खोल कर चेक भी नहीं करती है कि हाँ वो necklace ठीक है कि नहीं है। मतिल्दा ने सोचा था कि वो उस necklace को लेकर काफ़ी ही ज़्यादा परेशान होगी और अगर उसने बॉक्स को खोल कर देखा और अगर उसे पता चल गया कि हाँ ये necklace रिप्लेस किया गया है तो वो उसे चोर समझेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। वो तो बॉक्स को खोल कर चेक भी नहीं करती है कि हाँ necklace ठीक है कि नहीं है। तो अब मतिल्दा को पता था कि उसका जो लाइफ है वो और भी ज़्यादा हॉरिबल होने वाला है। तो अब क्योंकि उनको लोन के पैसे चुकाने थे जो कि उन्होंने necklace को ख़रीदने के लिए लोन लिया था, तो अब उनको क्या करना था कि अपने सारे एक्सपेंसेस को कम करना था और ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग करनी थी। तो उन्होंने क्या करा कि उन्होंने अपने घर से जो नौकरानी थी, जो काम वाली बाई थी, यानी जो मेड थी, उसको घर से यानी काम से निकाल दिया और उन्होंने अपना घर भी चेंज कर लिया। वो लोग एक बिल्डिंग के छत पे रूम रेंट पर लेकर रहने लगे। तो अब मतिल्दा को अपने घर के काम सीखने पड़े और घर के किचन के काम करने पड़े, जैसे बर्तन धोना, खाना बनाना, ये सब उसे करना पड़ा। अब वो कपड़े धोती थी, उन्हें सुखाती थी। तो अब वो हर सुबह जल्दी उठकर स्ट्रीट में जाया करती थी पानी भरने के लिए। उसके पास जो थोड़े पैसे थे उससे वो ऑर्डिनरी लोगों की तरह कपड़े पहना करती थी। वो ग्रॉसरी शॉप पर, बचर शॉप पर, फ्रूट शॉप पर बास्केट लेकर जाया करती थी और डेली यूज़ के सामान ख़रीदा करती थी। उसका जो हस्बैंड था उसका भी कंडीशन काफ़ी ही ज़्यादा ख़राब हो गया था, उसे इवनिंग में एक्स्ट्रा काम करना पड़ता था और रात को वो कॉपी का काम किया करता था, जिसके लिए उसे पाँच सौ एक पेज के मिलते थे, यानी काफ़ी स्मॉल अमाउंट मिलता था। तो ऐसा लाइफ उनका पूरे दस साल तक चला, यानी दस सालों तक उनका ऐसा ही लाइफ चला।
और दस सालों में उन्होंने अपना कर्ज़ भी चुका दिया। तो इतने साल बीत जाने के बाद मैडम लॉयज़ल जो थी वो काफ़ी ही ज़्यादा बदल गई थी और वो एक हार्ड वर्किंग वुमेन बन गई थी। अब वो थोड़ी बुढ़ी दिखने लगी थी क्योंकि उसके जो हेयर थे उसको वो उतना अच्छा से नहीं रखती थी, उसके जो हाथ थे वो लाल हो गए थे और उसने पुराने कपड़े पहन रखे थे और तो और वो लाउड टोन में, लाउड वॉइस में बात किया करती और वो बहुत सारे पानी के साथ फ्लोर को धोया करती थी, फ्लोर को साफ़ किया करती थी। तो कहने का मतलब यह है कि इन दस सालों में मैडम लॉयज़ल जो थी वो पूरी तरह से बदल गई थी। तो कभी-कभी वो अपने आप को अच्छा फील करवाने के लिए जब उसका हस्बैंड ऑफिस में रहता था तो वो विंडो के पास बैठकर उन, उस दिन के बारे में सोचा करती थी जिस दिन वो मिनिस्टर के घर पे पार्टी पे गई थी। तो वो उस दिन के बारे में सोचा करती थी और वो सोचती थी कि वो दिन कितना ही अच्छा था और वो इमेजिन करती थी कि अगर उसने उस necklace को नहीं खोया होता तो उसका लाइफ कैसा होता। और वो सोचती थी कि एक necklace की वजह से उसका लाइफ जो है वो कितना बदल गया। और वो सोचा करती थी कि किसी का एक छोटा सा स्टेप भी किसी पर्सन के लाइफ को पूरी तरह से बदल सकता है। तो ये सब कुछ वो सोचा करती थी। तो एक दिन संडे को वो अपने आप को सारे स्ट्रेस और सारे प्रेशर से थोड़ा रिलैक्स फील करवाने के लिए वो चैम्प्स एलिसी में वॉक कर रही थी कि तभी उसे एक लेडी दिखाई देती है जिसके साथ एक चाइल्ड होता है और वो देखती है कि वो लेडी और कोई नहीं बल्कि मैडम फॉरेस्टियर थी जो कि अभी भी प्रीटी थी, यंग थी और अट्रैक्टिव थी। तो मैडम लॉयज़ल जो है वो काफ़ी ही ज़्यादा अफेक्ट होती है ये देखकर और फिर वो सोचती है कि क्या वो उससे बात करे कि नहीं करे। तो फिर वो डिसाइड करती है कि क्योंकि उसने necklace लौटा दिया है और उसके सारे जो लोन्स थे, जो सारे डेप्ट थे उसको भी उसने चुका दिया है, तो अब कोई रीज़न ही नहीं है उससे ना बात करने का। तो मैडम लॉयज़ल जो है वो उसके पास जाती है और वो उससे कहती है गुड मॉर्निंग जेनी। तो मैडम फॉरेस्टियर जो है वो ये देखकर काफ़ी ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाती है और वो उसे पहचान नहीं पा रही थी कि ये कौन है और वो सोचती है कि शायद ये मुझे अच्छी तरह से जानती है क्योंकि मैडम फॉरेस्टियर को उस नाम से सिर्फ उसके क्लोज़ फ्रेंड्स ही बुलाते थे, तो इसलिए वो ये नाम सुनकर थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी और वो थोड़ी स्टैमर करते हुए उससे कहती है कि मैं आपको नहीं जानती, शायद मैं वो नहीं हूँ जिसको आप खोज रही हो। तो इस पर जो मतिल्दा है वो कहती है कि no no no, I am Matilda Loisel, मैं मतिल्दा लॉयज़ल हूँ। तो ये सुनकर उसकी जो फ्रेंड है वो थोड़ी सरप्राइज़ हो जाती है और वो उससे कहती है कि ओ माय पुअर मतिल्दा, तुम इतनी बदल कैसे गई। तो इस पर जो मतिल्दा है वो रिप्लाई करती है कि जब वो लोग लास्ट टाइम मिले थे, यानी आखिरी बार मिले थे, उसके बाद से मतिल्दा के काफ़ी बुरे दिन थे, यानी उसे काफ़ी ही बुरे दिन से गुजरना पड़ा और ये सब कुछ उसकी वजह से हुआ। तो ये सुनकर जो मैडम फॉरेस्टियर है वो पूछती है, मेरी वजह से? लेकिन मैं तुम्हारे बुरे दिनों के लिए रिस्पॉन्सिबल कैसे हुई? तो इस पर जो मतिल्दा है यानी मैडम लॉयज़ल जो है वो मैडम फॉरेस्टियर से कहती है कि तुमने मुझे जो necklace दिया था वो मुझसे खो गया था, मैंने गुम कर दिया था। तो इस पर जो मैडम फॉरेस्टियर है वो उससे कहती है, लेकिन तुमने तो मुझे वो necklace लौटा दिया था ना। तो इस पर जो मतिल्दा है वो कहती है कि हाँ, हमने वैसा ही exactly same to same necklace खरीद कर तुम्हें लौटाया था और हमने वो necklace लोन लेकर ख़रीदा था जिसके पैसे हमें दस सालों तक चुकाने पड़े। और मतिल्दा ये भी कहती है कि वो लोग उतने रिच नहीं थे कि वो लोग उतने महंगे एक्सपेंसिव necklace को अफोर्ड कर पाए। मतिल्दा ये भी कहती है कि अब उसके सारे लोन, सारे कर्ज ख़त्म हो चुके हैं और अब उसके पास जो कुछ भी है वो उससे सेटिस्फाई है। तो इस पर जेनी यानी कि जो मैडम फॉरेस्टियर थी, ये सब कुछ सुनकर वो काफ़ी ही ज़्यादा सरप्राइज़ हो गई थी और वो मतिल्दा से पूछती है कि क्या तुमने जो मुझे necklace लौटाया था वो डायमंड का necklace था? तो इस पर जो मतिल्दा है वो रिप्लाई करती है हाँ। तो ये सब कुछ सुनकर मैडम फॉरेस्टियर को एक धक्का लगा था, वो काफ़ी ही ज़्यादा परेशान हो गई थी और वो मतिल्दा के हाथों को पकड़े हुए उससे कहती है, ओ माय पुअर मतिल्दा, लेकिन मैंने तुम्हें जो necklace दिया था वो एक फ़ेक necklace था और उसकी कीमत 500 फ्रांस से ज़्यादा नहीं थी। तो दैट्स इट, यहीं पर आकर हमारी जो कहानी है वो ख़त्म हो जाती है और इस कहानी से हमें काफ़ी एक बहुत ही अच्छा मोरल सीखने को मिलता है कि मतिल्दा ने एक दिन की खुशी के लिए या फिर एक दिन की दिखावे की खुशी के लिए उसने अपने दस साल बर्बाद कर दिए। तो अगर उसके मन में वो ग्रीड नहीं होता, उसके मन में वो सब नहीं होता कि मुझे सबके सामने रिच दिखना है, तो शायद उसके साथ ऐसा कभी नहीं हुआ होता। उसने अपने लाइफ के प्रीशियस दस साल उसके बर्बाद नहीं हुए होते। तो काफ़ी ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट लेसन मिलता है हमें इस चैप्टर से कि हमारे पास जो है हमें उसमें खुश होना चाहिए, खुश रहना चाहिए, सेटिस्फाई रहना चाहिए और अगर हमें और चाहिए तो उसके लिए मेहनत करो, पेशेंस रखो, लेकिन हाँ लालच मत करो, ग्रीड मत करो और अपने एक दिन की दिखावे की ज़िंदगी के लिए अपने लाइफ को बर्बाद मत करो। तो बस यहीं पर हमारा जो आज का ज्ञान का सभा है वो समाप्त होता है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना, क्योंकि आप में से बहुत कम ही लोग हो जो इस चैनल को सब्सक्राइब करते हो। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलना, ताकि आपको सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहें। क्योंकि मैं बहुत ही मेहनत करके आपके लिए वीडियोस बनाती हूँ तो मुझे मेरी मेहनत का फल मिलना चाहिए, इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट भी करता है आपके लिए और वीडियोस बनाने के लिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।